Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Apna Desi kitchen. तो आज मैं यहाँ पे बना रही हूँ प्री मिक्स दा खिचड़ी। आज मतलब कि सैटरडे को मैंने ये वीडियो बनाया था, बट मैंने उस दिन डाला नहीं, तो सोचा चलिए आज डाल देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया था दली खिचड़ी का प्रीमिक्स है, इसमें मसाले, दाल वगैरह सभी मिक्स होते हैं। ये आमतौर पे जो है ना, ये बच्चों को देने के लिए मिलती है, पैकेट्स में आते हैं ये। ये आपको किसी भी जनरल स्टोर में उपलब्ध हो जाएगा। और मैंने इसको थोड़ा स्वादिष्ट बनाने के लिए और हेल्दी थोड़ी सी सब्जियाँ ली हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी मटर, थोड़ी सी लौकी काटी है और थोड़े से आलू लिए हैं। प्याज को लंबे साइज़ में काट के रख लिया है और मिर्चों को भी स्लिट्स कर लिए हैं और थोड़ा सा लहसुन जो है दरदरा इसको कूट लिया है। यहाँ लिया है मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता डालने के लिए और यहाँ का चढ़ा दिया है कुकर। कुकर में मैंने डाला है थोड़ा सा ऑयल, सरसों का ऑयल डाला है। आप जो भी ऑयल खाते हैं वो डाल सकते हैं। उसके बाद डाला मैंने जीरा, तेज पत्ता, क्योंकि तेज पत्ते से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद डाली हरी मिर्च और इनको थोड़ा सा सौटे करेंगे इसमें। और इसके बाद मैंने जो प्याज काट के रखे हैं इसको ऐड कर दिया है इसके अंदर और इसको हल्का सा भून लेंगे एक से दो मिनट तक कि इसका जो है ये हल्का सा भुन जाएगा, गुलाबी हो जाएगा। और साथ में ही मैंने इसमें डाल दिया है लहसुन। आप अदरक भी डाल सकते हैं, बट गर्मी के मौसम में अदरक ज़्यादा गर्म होता है, इसलिए मैंने स्किप कर दिया है। फिर उसके बाद हम वेजेस डाल देंगे। यहाँ पे आप अगर आपके पास जो भी वेजेस है, जैसे शिमला मिर्च होगी, बीन्स वगैरह भी डाल सकते हैं। मेरे पास जो थी मैंने वो ऐड की है। और इनको हम दो से चार मिनट के लिए भून लेंगे, जब तक कि इनका जो कच्चापन है वो निकल ना जाए। और भूनने के बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला। इसके बाद डालूँगी मैं स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ी सी डालेंगे हम हल्दी। और इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद जो प्री मिक्स है हमारा खिचड़ी का, उसे डाल दिया है। और थोड़ी सी मैंने ऊपर से मूंग दाल भी डाली है। इससे क्या होगा कि थोड़ा दाल का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा और मूंग दाल में तो प्रोटीन वैसे भी बहुत होता है। और बस इसमें हम पानी डाल देंगे अभी। ये दाल थोड़ी चिपकी थी तो मैंने उसमें भी पानी डाल के इसको डाल दिया है। अब यहाँ पे मुझे जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से पानी डाल दूँगी और दो विसल आने तक हम इसको पका लेंगे। ज़्यादा मतलब नहीं पकाना है, अदरवाइज़ नीचे से खिचड़ी लगना चालू हो जाएगी। दो विसल आने तक मैं इसको पकाऊँगी। और यहाँ पे देखिए मेरी खिचड़ी पक गई थी तो मैंने उसको, उसका भाप निकाल के ढक दिया था। तो यहाँ देखिए इस तरह की खिचड़ी बन के तैयार है सर्व करने के लिए। तो मेरी आज की छोटी सी रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर।